Cross cultural psychology, well-being across culture. हम बात कर रहे थे कि जो कॉन्सेप्ट है Cross Cultural Psychology के, इनकी प्रैक्टिकली एप्लीकेशन किस किस तरह हो रही है। तो हमने हेल्थ में देखी, डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज़ में देखी। अब एक और जहाँ पे Cross Cultural Psychology ने बहुत स्टडी की है वो है कि क्या तमाम लोग एक ही जैसे खुश हैं दुनिया के तमाम कल्चर्स, सोसाइटीज़ और रिलीजन्स में। एक बात हम शुरू में कर चुके हैं कि जो रिलीजन है और जो कल्चर है और ये आपस में बहुत मिक्स्ड है। एक तो ये मिक्स्ड है, फिर एक वो जगह जहाँ आप रहते हैं, एक वो आपकी नस्ल या कौमियत है जो आपकी है, और तीसरा आपका रिलीजन है। अब जब वेलबींग के कॉन्सेप्ट को देखा जाता है तो उसमें रोल सिर्फ कल्चर का तो नहीं होगा ना, इस इलाके का भी होगा, आपके रिलीजन का भी होगा, और उस इलाके में आपका रिलीजन जिस तरह से प्रैक्टिस हो रहा है उससे जो कल्चर बना है वो भी होगा। तो तीन कंपोनेंट्स हैं सब्जेक्टिव वेलबींग के जो असेस होते हैं। एक है लाइफ सेटिस्फेक्शन, ये लोग खुद सोच के बताते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी से कितना मुतमईन हूँ। फिर हैप्पीनेस, यानी पॉजिटिव पर्सनल जो इमोशनल एक्सपीरियंस है वो कैसा है, अंदर से क्या आप निहाल हैं, खुशबाश हैं, अंदर से आपकी फूट रही है खुशी, तो वो जो इमोशनल स्टेट है एक वो है। एक आपकी सोच है कि मैं ज़िंदगी से मुतमईन हूँ तो किस हद तक मुतमईन हूँ। और तीसरा जो इसकी होती है वो ये कि आपके अंदर कोई नेगेटिव इमोशनल एक्सपीरियंस का जो है वो चीज़ इमर्ज नहीं हो रही। इसके मिसाल हमने दी थी पहले, हमने जब इमोशंस पढ़े हैं तो इमोशंस पॉजिटिव और नेगेटिव पढ़े थे, तो नेगेटिव इमोशंस में कंटेम्प्ट भी है, सैडनेस भी है, एंगर भी है, तो वो भी वेलबींग की असेसमेंट में मैटर करता है कि आप में पॉजिटिव हैं लेकिन नेगेटिव नहीं है। आ, कुछ कल्चर्स दूसरे कल्चर्स की निस्बत ज़्यादा खुश हैं। अब ये कहा जाता है कि जो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स हैं वो कलेक्टिविस्ट कल्चर की निस्बत ज़्यादा खुश हैं। इसको भी देखने की ज़रूरत है क्योंकि जिन कल्चर्स को इंडिविजुअल कहा गया है और जिनको कलेक्टिविस्ट कहा गया है उनकी इकॉनमी कैसी है, उनमें जनरली सोसाइटी की फ्लरिशिंग की क्या पोजीशन है। तो क्या वो इस वजह से ज़्यादा खुश हैं क्योंकि वो इकट्ठे रहने वाले हैं, फैमिली मिल के रहती है, लोग ज़ाती फ़ैसलों की बजाय अपनी इर्द गिर्द के लोगों के मफाद के मुताबिक फ़ैसले करते हैं। कलेक्टिविस्ट क्या इस वजह से कम खुश होते हैं या क्योंकि वो जापान, भूटान, बांग्लादेश में रहते हैं इस वजह से उनकी जो है वो खुशी में फ़र्क पड़ रहा है। ये बात रिसर्च तो ज़रूर कह रही है, लेकिन actually the happiest of the countries is Bhutan which has a collectivist culture. जो हमारे साइको हैं, हमने पहले भी बात की थी कि खुशी का नुस्खा क्या है, तो हमारे सेल्फ के कुछ एट्रीब्यूट्स हैं वो हमारी खुशी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं इंडिविजुअल कल्चर्स में। मैं ऐसा हूँ इसलिए खुश हूँ, जबकि जो कलेक्टिविस्ट कल्चर है उसमें वो फैमिली की खुशी और तमाम लोगों की खुशी से उनकी अपनी खुशी जो है वो काफ़ी जुड़ी हुई होती है। अब ये है कि आप जब खुद ही बता रहे हैं कि मैं कितना खुश हूँ, तो वो एवेल्युएशन किस तरह की जा रही है। आपसे पूछा जा रहा है कि आप बताएं on a scale of one to ten how happy you are. अब किसी कल्चर में इस तरह से हैप्पीनेस को ना जज करने का भी एक रिवायत हो सकती है कि वो खुशी को इस तरह नहीं समझते कि उसको वन टू टेन के नंबर पे रेट किया जा सकता है। हमने एक दफ़ा स्टडी की थी कि आप कब खुश होते हैं, तो उसका नाम ही था मैनी फेसेस ऑफ हैप्पीनेस, जिसमें लोगों ने कहा अपने बच्चे को प्यार करके खुश होते हैं, इबादत करने के फ़ौरन बाद खुश होती हैं, जब किसी की मदद कर दें तो तब सही खुशी होती है, अगर मैं खैरात करके घर जाऊं तो मुझे खुशी होती है, जब मैं रोज़ा रख के खोलूं मुझे खुशी होती है, मैं माँ की खिदमत करूं मुझे खुशी होती है, जब मुझे कोई प्राइज़ मिले तब खुशी होती है, गिफ्ट मिले खुशी होती है, मोहब्बत जिससे वो बात कर ले खुशी होती है। यानी बड़ी लंबी लिस्ट थी। तो हमने उसको इस तरह स्टडी किया कि what are the many faces of happiness rather than how happy you are one to ten. It doesn't give you any clue. So एक ये वेस्टर्न कल्चर में हैप्पीनेस का कॉन्सेप्ट चला है कि आप उसको रेट कर सकते हैं। अच्छा, इसमें यह भी है कि एक एक्सपेरिमेंट है जो हर कल्चर में हैप्पीनेस या वेलबींग को इम्प्रूव करता है। पहले आप लोगों से पूछते हैं आप कितने खुश हैं, वो एक नंबर बता देते हैं। उसके बाद आप उनसे कहते हैं कि चले हम देखते हैं कि आपकी ज़िंदगी में क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं, तो वो अपनी नेमतें नेमतें शुमार करने लगते हैं। इसको कहते हैं काउंट योर ब्लेसिंग्स। तो वो कहते हैं जी मेरी आँख कान है, ठीक है, मैं चलता फिरता हूँ, मैं बीमार नहीं हूँ, अल्लाह ने कोई तकलीफ़ नहीं दी हुई, कोई माजूरी नहीं दी हुई, फिर मेरे रिश्तेदार हैं, फिर मेरे बच्चे हैं या मेरी फैमिली है, मैंने बड़े अच्छे नंबर लिए, मैं अच्छी जॉब पे हूँ, मेरे पास रिस्क है, मैं खाता पीता हूँ, मैं बड़ा अच्छा स्पोर्ट्समैन हूँ, मैं बड़ी अच्छी आर्टिस्ट हूँ, मुझे हमेशा बड़ी तारीफ़ मिली है, पॉपुलैरिटी मिली है, मैंने कुरान हिफ्ज़ किया है। वो अपनी नेमतों का पूरी लिस्ट शुरू हो जाती है। उसके थोड़ी देर बाद आप पूछते हैं कि आप ज़रा दोबारा से देखें आप कितने खुश हैं, तो जो पाँच पे होता है वो सात पे आ जाता है ज़रूर, जो चार पे होता है वो छः पे आ जाता है, इससे भी ऊपर लोग चले जाते हैं। वजह ये कि जब आप अपनी नेमतें शुमार करें तो आपके अंदर शुक्रगुजारी आती है, और जब शुक्रगुजारी आए तो आप आपकी खुशी का जो आपने पहले रेटिंग की थी वो ऊपर चली जाती है। वही इंसान है, कुछ भी नहीं उसने किया, जो कुछ हो रहा था पहले उसकी ज़िंदगी में वही कुछ है। खुशी में उसने नंबर क्यों अपना बेहतर कर दिया? क्योंकि उसको अपनी नेमतें शुमार करके शुक्रगुजार होने का मौका मिला। अब ये चीज़ हर कल्चर में ये वाला एक्सपेरिमेंट हुआ है और हर कल्चर में इसका यही रिज़ल्ट आता है। तो नंबर असाइन करने का एक जो है वो रिवाज कल्चर में है, साइकोलॉजी के कल्चर में। अब जैसा हम पहले भी स्टडी कर चुके हैं कि जो इंडिविजुअल होते हैं वो कहते हैं मेरी खुशियाँ अहम हैं, और जो कलेक्टिविस्ट कल्चर है वो कहते हैं कि मेरी खुशी, कितना भी मैं खुश हूँ, मुझे कुछ भी मिल जाए, लेकिन अगर मेरे इर्द गिर्द के लोग, जो मेरे प्यार करने वाले लोग हैं, जो मुझसे जुड़े हुए लोग हैं, अगर वो खुश नहीं है तो I can not be happy. और ये कहने को ये बात कलेक्टिविस्ट कल्चर में है, लेकिन मैंने ये हर कल्चर में देखी है कि माँ बाप अकेले खुश हो ही नहीं सकते वंस you are parents. अब मुझे कितनी भी हाई अचीवमेंट हो, खुशी हो, मुझे कोई खुशी का तसव्वुर रहा ही नहीं for myself since I have become a mother. और ये तकरीबन हर कल्चर में जो पेरेंट्स हैं उनकी खुशी बच्चों की खुशी से जुड़ी होती है। सो, जैसा ये है कि जी कुछ कल्चर्स का रेटिंग बेहतर आती है खुशी में, वो कलेक्टिविस्ट है या इंडिविजुअलिस्टिक है। अच्छा, एक बात यह है कि वो कुछ कल्चर्स में फ़र्क है। दूसरी बात यह है कि किसी सोसाइटी में खुश रहने का कल्चर कैसा है, तो आपको कुछ इलाकों के लोग बड़े लड़ाके मिलेंगे, मैंने पहले भी एक बात की थी। कुछ इलाकों के लोग हंसते खेलते ज़्यादा हैं, वो शुक्र भी ज़्यादा करते हैं, और जनरली ना उनमें एक बड़ा बशाश, खेलता हुआ, हंसता खेलता सा माहौल होता है, वहाँ कह के ज़्यादा सुनाई देते हैं, आपस की एक्टिविटीज़ में प्लेयर ज़्यादा होता है। तो कुछ घरों में, कुछ कल्चर्स में, कुछ मुल्कों में, कुछ इलाकों में ये जो एक कल्चर ऑफ हैप्पीनेस है ना वो ज़्यादा होता है। और कुछ में खामोश रहना, जल्दी नाराज़ हो जाना, अपने जज्बात ना बताना, अंग्रेज़ों में जैसी है कि वो अपने जज्बात ज़्यादा शेयर नहीं करते। दूसरा, उनका मौसम बहुत टफ होता है सर्दियों में, और वो आपको अक्सर वहाँ पे जो डिप्रेशन है वो सर्दियों में ज़्यादा होती है। तो ये कुछ जो वेलबींग अक्रॉस कल्चर्स है ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग है। मुझे ऑस्ट्रेलिया के लोगों ने कहा कि मेलबोर्न हमारा वर्ल्ड कैपिटल ऑफ हैप्पीनेस है, तो वहाँ के लोग जनरली ज़्यादा हैप्पी हैं। ये वो ऑब्जर्वेशंस हैं जो दुनिया के साथ इंटरेक्शन में हमने सीखी हैं, ये किसी Cross Cultural Psychology की किताब से नहीं है। अब आ जाए लाइफ सेटिस्फैक्शन पे। अक्सर लोग अपनी जो ज़िंदगी के इत्मीनान की जजमेंट करते हैं, वैल्यूएशन करते हैं, वो अपने इमोशंस के हिसाब से करती हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में ये नहीं कि मैं कितना मुतमईन हूँ, सिर्फ दिमाग से सोचें, उनका जो जज्बात चल रहे हों उसके हिसाब से कहते हैं कि नहीं जी क्या ज़िंदगी है, या ये कि ज़िंदगी तो बड़ी अच्छी है और मैं आज तक जो मैंने ज़िंदगी गुजारी उससे मैं मुतमईन हूँ, और जो अगर मुझे दोबारा मौका मिले ज़िंदगी को शुरू करने का तो मैं वही ऐसी ही ज़िंदगी गुजारना चाहूँगा। ये एक बहुत बड़ी ख़ास इंडिकेटर होता है कि अगर आपको दोबारा ज़िंदगी गुजारने का मौका मिले तो क्या आप वही ज़िंदगी चूज़ करेंगे जो आपने पहले गुजारी।
जो कलेक्टिविस्ट है ना, वो अपनी लाइफ सेटिस्फेक्शन की जो जजमेंट करते हैं वो नॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन पे करते हैं, यानी उनके इर्द गिर्द ज़्यादातर लोग क्या कह रहे हैं, नॉर्म्स क्या हैं। जबकि जो इंडिविजुअल है वो अपनी ज़ात में से अपने लाइफ की सेटिस्फेक्शन को जो है वो असेस करते हैं। और जो कलेक्टिविस्ट कल्चर्स है ना, जब वो लाइफ सेटिस्फेक्शन की जजमेंट करते हैं लोग, तो वो ये भी देखते हैं कि सोशली क्या इंफॉर्मेशन चल रही है और हम उसके ऊपर बेस करते हैं। मसलन हम अक्सर ये अज्यूम करते हैं कि गरीब इंसान या जिसके पास चीज़ें कम है या जो गांव में रहता है या हमसे दूर रहता है, उसकी ज़िंदगी में सेटिस्फेक्शन कम होगी। ये एक बायस होता है हमारे अंदर। हम मसलन एक इलाके में गए, स्वात का एक इलाका था शांगला, तो हमें किसी घर में वहाँ मेहमान नवाजी बहुत थी और वो इतने खुश लोग थे और इतनी मेहमान नवाजी करके और खुश होते थे कि रात को आपको खिलाते हैं तो वो सुबह कहते थे जी आप नाश्ते पे भी आ जाएं। हम शुक्रिया करके और भाग भाग के थक गए क्योंकि आपको अच्छा नहीं लगता आप रोज़ किसी के घर खाने पहुँचे हो, लेकिन हमने नहीं सोचा कि इनके पास ज़िंदगी में इतना टाइम कैसे है। And I realize that's why the families are happy together and also where जो बच्चे हैं वो वो ही कर रहे हैं जो बड़े उन्हें कह रहे हैं, और मर्द और औरतों की जो सोशल इंटरेक्शन की जगह है वो अलग है। तो जो हम मॉडर्न लोग कुछ गए हुए थे लाहौर से, उन्होंने कहा कि यहाँ तो मर्द और औरत इकट्ठे बैठ के खाते भी नहीं हैं और बातें भी नहीं करते, तो ये कैसे इनकी लाइफ कैसे मुतमईन हो सकती है। But I thought in their life the women were very satisfied. उनके किचन में एक लकड़ी का चूल्हा जल रहा होता था जिसके इर्द गिर्द हम बैठ गए, and it was very interesting. तो हम किसी कल्चर को कई दफ़ा उसके जज्बात को नहीं समझते और जैसा हमने अपनी ज़िंदगी का सोचा होता है हम समझते हैं कि ऐसी ज़िंदगी नहीं होगी तो बड़े अफसोस की बात है, ये लोग तो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से गैर मुतमईन होंगे। तो एक ये बायस जो है वो भी इफ़ेक्ट करता है कि आप किस तरह लोगों की इस लाइफ सेटिस्फेक्शन को जज कर रहे हैं। और कुछ मेजर्स का भी इशू है क्योंकि आम तौर पे कुछ कल्चर्स में अपनी ज़िंदगी के जायज़ा लेना और उसके ऊपर किसी स्केल पे जवाब देना कि मैं ज़िंदगी से मुतमईन हूँ, उसका कोई ऐसी ट्रेनिंग नहीं होती। लेकिन ये सवाल ज़िंदगी के आखिर में हर कोई अपने आप से पूछता है कि मैं अपनी ज़िंदगी से कितने मुतमईन हूँ। और मैंने अब पिछले कुछ अरसे से मैं देखती हूँ कि जो गिड़गिड़ाना, दुआ में इस्तग़फ़ार करना और बार बार माफ़ियाँ मांगना बड़ी उम्र में, वो मैंने अपनी वालदा में देखा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि और भी लोगों के ऊपर मैंने फिर ये स्टडी की, एज द एज becomes advanced, you look back at your life and you judge whether you are satisfied or not. And then जो मुस्लिम कल्चर के लोग हैं वो फिर ये कहते हैं कि माफ़ी मांग लो, इस्तग़फ़ार कर लो, लोगों से मांग लो, खुदा से मांग लो, जितनी इबादत कर सकते हो, जितनी खैर खैरात कर सकते हो। उस वक़्त वो क्या कर रहे हैं, वो अपनी लाइफ सेटिस्फेक्शन को, अपनी वेलबींग को देख के कि बहुत अच्छी नहीं है, वो उसका कोई अजाला कर रहे हैं, उसके लिए दूसरी तरफ आखिरत में कुछ भेज रहे हैं।